हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्रोटन को लीव्स से ग्रो करने वाले हैं। ये देखिए मेरे क्रोटन का पौधा, देखिए काफ़ी सारे लीव्स लगे हुए हैं और ये जो पौधा है ये चार इंच साइज़ के पोट में लगा हुआ है। इतने छोटे साइज़ के पोट में भी ये हेल्दी लग रहा है क्योंकि इसकी मिट्टी जो है मैं मॉइस्ट रखती हूँ। अगर इसकी मिट्टी ड्राई हो जाती है तो ये मुरझाया सा लगने लगता है, लेकिन पानी देते ही ये अच्छा हेल्दी दिखने लग जाता है। आज हम इसके लीव्स लगाएंगे। इसको कटिंग से भी लगाया जाता है, लेकिन आज हम इसके लीव्स लगाएंगे क्योंकि काफ़ी सारे लीव्स है इसमें। इसके लीव्स लगाने के लिए आपको मैच्योर लीव्स लेना है, जिसे आपको नोड एरिया से तोड़ लेना है। देखिए इस तरह के लीव्स ना ले नए, इस तरह के जो है पुराने लीव्स लेने हैं, मैच्योर, फटे होंगे तभी चलेंगे। और इसे आपको नोड एरिया से जो है तोड़ लेना है। इस तरह से आप तोड़ लेंगे। इस तरह से तोड़ने के बाद आपको जो ये पोर्शन है इसको मिट्टी में दबा देना है। कोई भी मिट्टी आप ले सकते हो जो मॉइस्ट रहती हो। इस तरह से आप मिट्टी में दबा दे, मिट्टी से अच्छे से कवर कर दे इतना पोर्शन। और इस मिट्टी को जो है हमेशा मॉइस्ट रखे। अगर मिट्टी ड्राई होगी तो जो है लीव्स नहीं ग्रो होगा, लीव्स भी सूख जाएगा। तो मिट्टी को जो है हमेशा मॉइस्ट रखे और पार्शियल शेड में रखे। मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने कुछ लीव्स प्रोपागेट किए हुए हैं। इस तरह से नीचे से निकाल लेंगे इसे, थोड़ा सा मिट्टी हटाकर। ये देखिए काफ़ी अच्छी रूट्स बनी हुई है, मोटी हल्दी। मैं धोकर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए काफ़ी अच्छी रूट्स बनी हुई है और आप देख सकते हो यहाँ से जो है ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि यहाँ से जो है पौधा बढ़ेगा। तो इसे हम रिपोर्ट कर देंगे। इसे रिपोर्ट कैसे करना है वो भी मैं दिखाती हूँ आपको। इसे रिपोर्ट करने के लिए मैंने ये ढाई इंच साइज़ का पोट लिया है, जिसमें मैंने नॉर्मल सॉइल भरी हुई है। इस तरह से होल बनाकर हम रूट्स को अंदर डाल देंगे। सावधानी से डालें, रूट्स ना टूटे। रूट्स को सावधानी से डालने के बाद मिट्टी से आपको हल्के से कवर कर देना है, ज़्यादा फोर्स से ना कवर करे वरना जो है रूट्स टूट जाएगी। हल्के से कवर करने के बाद आपको इसको पानी दे देना है और पोट को जो है रख देना है आपको पार्शियल सनलाइट में। इस तरह से हम पानी दे देंगे। ये देखिए ये दूसरा पत्ता, इसमें भी देखिए आप रूट्स देख सकते हो आ गई है। इसे भी रिपोर्ट कर देंगे। एक से डेढ़ मंथ लगता है रूट्स आने में। तो आप भी ग्रो करें और रिजल्ट कैसा मिलता है मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। Thank you for watching friends. Happy gardening.